जय हिंद। आज के वीडियो में मैं करेंट का महत्वपूर्ण सौ सवालों का संग्रह लेके आपके बीच मौजूद हूँ। आने वाले सभी परीक्षाओं में इनसे सवाल पूछे जाने की प्रबल संभावना है। चलिए देर न करते हुए वीडियो प्रारंभ करते हैं। पहला सवाल है, किस अभिनेता को न्यूरिचर के पशु आहार रेंज के ब्रांड एम्बेसडर के रूप में शामिल किया गया है? पंकज त्रिपाठी। दूसरा सवाल है, अंग्रेजी भाषा श्रेणी के लिए साहित्य अकादमी पुरस्कार 2021 किसने जीता? नमिता गोखले। तीसरा सवाल, निम्नलिखित में से किस संस्थान ने Atal ranking of institution innovation achievement 2021 में शीर्ष स्थान हासिल किया है? आईआईटी मद्रास। चौथा सवाल है, सुशासन सूचकांक जीजीआई 2021 में समग्र रैंकिंग में कौन सा राज्य शीर्ष पर है? गुजरात। पांचवा सवाल है, भारत में पेंशन भोगियों के लिए जीवन प्रमाण पत्र प्रणाली शुरू करने वाला पहला राज्य कौन सा है? उड़ीसा। छठा सवाल, Railway बोर्ड के नए अध्यक्ष और मुख्य कार्यकारी अधिकारी सीईओ कौन है? बीके त्रिपाठी। सातवां सवाल, केंद्रीय शिक्षा मंत्री धर्मेंद्र प्रधान द्वारा शुरू किए गए सौ दिवसीय पठन अभियान का नाम क्या है? पढ़े भारत। आठवां सवाल, कौन सा उच्च न्यायालय भारत का पहला पेपरलेस उच्च न्यायालय बन गया है? केरल। नौवां सवाल, भारत में भारत सेमीकंडक्टर मिशन का शुभारंभ किसने किया? अश्विनी वैष्णव। दसवां सवाल, विश्व की सबसे बड़ी मेट्रो रेल लाइन निम्नलिखित में से किस शहर में खोली गई है? शंघाई। नेक्स्ट क्वेश्चन, ग्यारहवां सवाल, किस भारतीय राज्य ने 2021 में सबसे ज़्यादा बाघों की मौत दर्ज की? मध्य प्रदेश। बारहवां सवाल, किस एशियाई देश ने हाल ही में अपनी राष्ट्रीय शिक्षा नीति जारी की है? पाकिस्तान। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस भारतीय राज्य ने कोविड नाइन्टीन के लिए 100 प्रतिशत प्रथम खुराक टीकाकरण दर्ज किया है? तेलंगाना।
अगला सवाल, विलुप्त घोषित की गई टकीला मछली को किस देश में फिर से पाया गया है? मैक्सिको। अगला सवाल, किस भारतीय तेज गेंदबाज ने 200 टेस्ट क्रिकेट विकेट हासिल किए? मोहम्मद शमी। सोलहवां सवाल, विश्व ब्रेल दिवस हर साल निम्नलिखित में से किस तारीख को मनाया जाता है? चार जनवरी। सत्रहवां सवाल, किस देश ने एक जनवरी 2022 से यूरोपीय संघ की परिषद की अध्यक्षता संभाली है? फ्रांस। नेक्स्ट सवाल, ओएनजीसी की पहली महिला अध्यक्ष और प्रबंध निदेशक के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? अलका मित्तल। उन्नीसवां सवाल, किस अफ्रीकी देश के प्रधानमंत्री अब्दुल्ला हमदोक ने अपने इस्तीफे की घोषणा की है? सूडान। प्रधानमंत्री मोदी किस राज्य के महाराजा वीर विक्रम हवाई अड्डे पर नए एकीकृत टर्मिनल भवन का उद्घाटन करेंगे? त्रिपुरा। नेक्स्ट सवाल, ऑलराउंडर मोहम्मद हफीज ने अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट से संन्यास की घोषणा की, वह किस देश से है? पाकिस्तान। नेक्स्ट सवाल, डीआरडीओ ने अपना चौंसठवें स्थापना दिवस निम्नलिखित में से किस तारीख को मनाया? एक जनवरी। नेक्स्ट सवाल, भारत की पहली जल टैक्सी सेवा किस राज्य में शुरू होने वाली है? महाराष्ट्र। नेक्स्ट सवाल, राष्ट्रीय पक्षी दिवस हर साल निम्नलिखित में से किस तारीख को मनाया जाता है? पाँच जनवरी। नेक्स्ट सवाल, भारत का सभी विमानन सुविधाओं युक्त पहला हेली हब किस शहर में स्थापित किया जाएगा? गुरुग्राम। नेक्स्ट सवाल, दुनिया का पहला रिसाइकलिंग मॉल रिटोना मॉल किस देश में है? स्वीडन। अगला सवाल, संयुक्त राष्ट्र महासभा ने 2022 को किसके अंतर्राष्ट्रीय वर्ष के रूप में घोषित किया है? कारीगर मत्स्य पालन और जलीय कृषि।
अगला सवाल, छत्रपति शिवाजी महाराज वास्तु संग्रहालय जनवरी 2022 में अपने 100 साल पूरे करने वाला है, यह कहाँ स्थित है? मुंबई। अगला सवाल, दक्षिण ध्रुव पर अकेले ट्रैक करने वाली भारतीय प्रथम प्रथम पहली भारतीय मूल की महिला कौन बनी है? हरप्रीत चंडी। कौन सा त्यौहार सिक्किम राज्य के नए साल के जश्न का प्रतीक है? लोसुंग नमसुंग। अगला सवाल, पच्चीसवां राष्ट्रीय युवा महोत्सव 2022 12 से 16 जनवरी 2021 तक कहाँ आयोजित किया जा रहा है? पांडिचेरी। अगला सवाल, बायोपिक फिल्म चकदा एक्सप्रेस में कौन सी अभिनेत्री क्रिकेट टीम के पूर्व कप्तान झूलन स्वामी का भूमिका निभाएगी? अनुष्का शर्मा। अगला सवाल, विश्व युद्ध अनाथ दिवस प्रत्येक वर्ष 6 जनवरी को निम्नलिखित में से किसके द्वारा मनाया जाता है? संयुक्त राष्ट्र बाल कोष यूनिसेफ। अगला सवाल, किस राज्य ने वर्ष 2020 के लिए तीसरे राष्ट्रीय जल पुरस्कार में सर्वश्रेष्ठ राज्य श्रेणी का पुरस्कार जीता? उत्तर प्रदेश। अगला सवाल, संयुक्त राष्ट्र की आतंकवाद निरोधी समिति की अध्यक्षता कौन करेगा? P S Tirumurti. P S Tirumurti. अगला सवाल, प्रवासी भारतीय दिवस हर साल किस तारीख को मनाया जाता है? 9 जनवरी। अगला सवाल, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने किस दिन को वीर बाल दिवस के रूप में मनाने की घोषणा की है? 26 दिसंबर। अगला सवाल, किस भारतीय राज्य के कुपोषण उन्मूलन मिशन ने स्कोच अवार्ड जीता है? असम। नेक्स्ट सवाल, भारत के तिहत्तरवें शतरंज ग्रैंड मास्टर कौन बने? भरत सुब्रमण्यम। अगला सवाल, विश्व हिंदी दिवस हर साल कब मनाया जाता है? 10 जनवरी। अगला सवाल, चौबीसवें ई गवर्नेंस सम्मेलन में किस राज्य को सबसे अधिक राष्ट्रीय ई गवर्नेंस पुरस्कार मिले? उत्तर प्रदेश। नेक्स्ट सवाल, भारत के चुनाव आयोग ने पंजाब के राज्य आइकन के रूप में किस अभिनेता की नियुक्ति वापस ले ली है? सोनू सूद।
अगला सवाल, प्रधानमंत्री की सुरक्षा चूक की जांच के लिए केंद्रीय गृह मंत्रालय द्वारा गठित समिति का नेतृत्व कौन करेगा? सुधीर कुमार सक्सेना। अगला सवाल, कौन सा शहर जल मेट्रो परियोजना वाला भारत का पहला शहर बन गया है? कोची। नेक्स्ट सवाल, यात्रियों के खोए हुए सामान का पता लगाने के लिए किस Railway जोन ने मिशन अमानत शुरू किया है? पश्चिम Railway क्षेत्र। नेक्स्ट सवाल, हेनले पासपोर्ट इंडेक्स 2022 में भारत का रैंक क्या है? तिरासी। अगला सवाल, किस अभिनेत्री को बारहवें डॉक्टर आम्बेडकर पुरस्कार 2022 से सम्मानित किया गया है? हर्षाली मल्होत्रा। अगला सवाल, किस Railway स्टेशन का नाम बदलकर एकता नगर Railway स्टेशन कर दिया गया है? केवाड़िया Railway स्टेशन। अगला सवाल, कौन सी कंपनी 2022 और 2023 सीजन के लिए वीवो को आईपीएल टाइटल प्रायोजक के रूप में प्रतिस्थापित करेगी? टाटा समूह। अगला सवाल, भारतीय अंतरिक्ष और अनुसंधान संगठन इसरो के दसवें अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? एस सोमनाथ। अगला सवाल, किस देश की संसद ने सर्वसम्मति से अली खान इस्माइलोव की देश के नए प्रधानमंत्री के रूप में नियुक्ति को मंजूरी दी है? कजाखस्तान। अगला सवाल, आईआईटी मद्रास के नए प्रमुख प्रोफेसर कामकोटि द्वारा विकसित भारत के पहले स्वदेशी रूप में विकसित माइक्रो प्रोसेसर का नाम बताएं। शक्ति। अगला सवाल, कौन सा पेमेंट बैंक भारत में सबसे पसंदीदा यूपीआई लाभार्थी बैंक बन गया है? पेटीएम। अगला सवाल, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने एक सप्ताह तक चलने वाले कार्यक्रम सेलिब्रेटिंग इनोवेशन इकोसिस्टम में घोषणा की कि 16 जनवरी को किस रूप में मनाया जाएगा? राष्ट्रीय स्टार्टअप दिवस। अगला सवाल, उस राज्य का नाम बताइए जहां पहले खिलौना निर्माण को पलटवार क्लस्टर की घोषणा की गई है। कर्नाटक। अगला सवाल, कमल खान जिनका हाल ही में निधन हो गया, किस क्षेत्र से जुड़े थे? पत्रकारिता। नेक्स्ट सवाल, हाल ही में किस देश ने अपनी पहली राष्ट्रीय सुरक्षा नीति शुरू की है? पाकिस्तान।
अगला सवाल, अब गणतंत्र दिवस समारोह किस व्यक्ति की जयंती को शामिल करने के लिए तेईस जनवरी से शुरू होगा? नेताजी सुभाष चंद्र बोस। अगला सवाल, कौन सा भारतीय राज्य नागरिक संविधान साक्षरता अभियान लेकर आया है? केरल। नेक्स्ट सवाल, सरोक महोत्सव हाल ही में किस भारतीय राज्य की जनजातियों द्वारा मनाया गया? अरुणाचल प्रदेश। किस देश ने एरिक गारसेटी को भारत में अपना नया राजदूत नियुक्त किया है? अमेरिका। नेक्स्ट सवाल, पंद्रह से अठारह वर्ष के सभी बच्चों का टीकाकरण करने वाला पहला केंद्र शासित प्रदेश कौन सा बन गया है? लक्षद्वीप। अगला सवाल, कौन सा भारतीय राज्य जनवरी 2023 में पहली विश्व बधिर टी ट्वेंटी क्रिकेट चैंपियनशिप की मेजबानी करेगा? केरल। अगला सवाल, हाल ही में भारतीय नौसेना और रूसी नौसेना ने अरब सागर में कौन सा अभ्यास आयोजित किया है? पैसेक्स। अगला सवाल, हाल ही में किस देश ने दुनिया का सबसे बड़ा कैनाल लॉक सिस्टम लॉन्च किया है? नीदरलैंड। अगला सवाल, हाल ही में तमिलनाडु का 160 को काबू करने वाला खेल चर्चा में है, उस खेल का नाम बताएँ। जल्लीकट्टू। नेक्स्ट सवाल, कौन सी राज्य सरकार भगवत गीता और रामायण अनुसंधान केंद्र विकसित कर रही है? पंजाब। अगला सवाल, किसे मिसेज वर्ल्ड 2022 का ताज पहनाया गया है, जो विवाहित महिलाओं के लिए पहला संदर्भ प्रतियोगिता है? साइलिन फोर्ड। अगला सवाल, हाल ही में किस देश ने पूरी तरह से अफ्रीका महाद्वीप में विकसित अपना पहला उपग्रह तारामंडल लॉन्च किया है? दक्षिण अफ्रीका। अगला सवाल, राष्ट्रीय आपदा प्रतिक्रिया बल एनडीआरएफ स्थापना दिवस 2022 किस तारीख को मनाया गया? 19 जनवरी। नेक्स्ट सवाल, नए vice chief of army staff के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? Lieutenant general Manoj Pande. अगला सवाल, भारत की किस राज्य सरकार ने हाल ही में सौ साल पुराने चिंतामणि पद्य नाटकम पर प्रतिबंध लगा दिया है? आंध्र प्रदेश। अगला सवाल, एयर इंडिया के नए अध्यक्ष और प्रबंध निदेशक के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? विक्रम देव दत्त।
अगला सवाल, निम्नलिखित में से कौन सा उच्च न्यायालय डिजिटल न्याय घड़ी को शामिल करने वाला भारत का पहला उच्च न्यायालय बन गया है? गुजरात उच्च न्यायालय। अगला सवाल, किस राज्य ने बांस क्षेत्र को आगे बढ़ाने के लिए भारत का पहला बांस गांव स्थापित किया है? त्रिपुरा। अगला सवाल, स्टैचू ऑफ वननेस किस राज्य की आगामी परियोजना है? मध्य प्रदेश। नेक्स्ट सवाल, माँ और बच्चे के लिए केसीआर किट योजना किस राज्य द्वारा शुरू की गई है? तेलंगाना। नेक्स्ट सवाल, स्वतंत्रता आंदोलन में उनके योगदान का सम्मान करने के लिए इंडिया गेट पर नेताजी सुभाष चंद्र बोस की प्रतिमा के लिए किस पदार्थ का उपयोग किया जाएगा? ग्रेनाइट। नेक्स्ट सवाल, दुनिया के सबसे बुजुर्ग जीवित व्यक्ति सटर्निनो डी ला फ्यूंटे किस देश के थे जिनकी मृत्यु 112 वर्ष की आयु में हुई? स्पेन। अगला सवाल, कौन सा गांव जम्मू कश्मीर का पहला मिल्क विलेज है? जेरी हैमलेट। नेक्स्ट सवाल, लोकसभा अध्यक्ष ओम बिरला ने संशोधित सौगड़िया Railway स्टेशन का उद्घाटन किया। यह स्टेशन किस राज्य से संबंधित है? राजस्थान। नेक्स्ट सवाल, किस राज्य के सैनिक स्कूल का नाम बदलकर देश के पहले chief of defence staff CDS general Bipin Rawat के नाम पर रख दिया गया है? उत्तर प्रदेश। अगला सवाल, किस राज्य ने भारत में अपनी तरह का पहला राज्य स्तरीय पक्षी एटलस स्थापित किया है? केरल। नेक्स्ट सवाल, दुनिया भर में अकेले उड़ान भरने वाली सबसे कम उम्र की महिला का नाम क्या है? जरा रदरफोर्ड। नेक्स्ट सवाल, हाल ही में यूनिटी स्मॉल फाइनेंस बैंक के अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? विनोद राय। नेक्स्ट सवाल, इनमें से किस नेता को नेताजी रिसर्च ब्यूरो द्वारा नेताजी अवार्ड 2022 से सम्मानित किया गया? शिंजो शिंजो अबे। नेक्स्ट सवाल, भारत सरकार ने देश की अर्थव्यवस्था के लिए पर्यटन के महत्वपूर्ण महत्व के बारे में जागरूकता बढ़ाने के लिए राष्ट्रीय पर्यटन दिवस की स्थापना की। यह दिन कब मनाया जाता है? 25 जनवरी।
अगला सवाल, भारत ने ऑस्कर 2022 के लिए आधिकारिक तौर पर किन दो फिल्मों को शॉर्ट लिस्ट किया है? जय भीम मरक्कर। नेक्स्ट सवाल, ढाका अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव में किस भारतीय फिल्म ने सर्वश्रेष्ठ फिल्म का पुरस्कार जीता? कुझंगल। नेक्स्ट सवाल, बच्चों को दिए जाने वाला प्रधानमंत्री राष्ट्रीय बाल पुरस्कार किस श्रेणी की कितनी है? छः। गुजरात के किस शहर ने देश के पहले चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ को सम्मानित करने के लिए जनरल बिपिन रावत के नाम पर एक अंडरब्रिज का नाम रखा है? राजकोट। नेक्स्ट सवाल 2021 के लिए आईसीसी महिला क्रिकेटर ऑफ the year का पुरस्कार किसने जीता? स्मृति मंधाना। नेक्स्ट सवाल, गणतंत्र दिवस परेड 2022 के दौरान भारत के राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद द्वारा मरणोपरांत अशोक चक्र से किसे सम्मानित किया गया है? एएसआई बाबूराम। अगला सवाल, गणतंत्र दिवस 2022 की पूर्व संध्या पर राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद द्वारा किसे परम विशिष्ट सेवा पदक से सम्मानित किया जाएगा? नीरज चोपड़ा। नेक्स्ट सवाल, तिहत्तरवें गणतंत्र दिवस पर कितने पुलिसकर्मियों को वीरता और सेवा पदक से सम्मानित किया गया? नौ सौ उनचालीस। नेक्स्ट सवाल, कौन सा देश हाल ही में दुनिया में खीरे का सबसे बड़ा निर्यातक बन गया है? इंडिया। अगला सवाल, किसे तिहत्तरवें गणतंत्र दिवस पर पद्म विभूषण मरणोपरांत से सम्मानित किया गया? जनरल बिपिन रावत। अगला सवाल, हिमाचल प्रदेश ने हाल ही में अपना स्थापना दिवस मनाया, यह किस तिथि को मनाया जाता है? 25 जनवरी। नेक्स्ट सवाल, भारत का पहला ग्राफीन इनोवेशन सेंटर किस राज्य में स्थापित किया जाएगा? केरल। नेक्स्ट सवाल, कस्टम अधिकारियों और एजेंसियों की भूमिका को पहचानने के लिए इंटरनेशनल कस्टम्स डे किस दिन मनाया जाता है? 26 जनवरी। दोस्तों, यदि मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हों तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, क्योंकि जब भी मैं आपके लिए कोई प्यारा सा वीडियो बनाऊं तो उसका नोटिफिकेशन आपको आसानी से मिल सके। साथ ही आप जितने भी ट्रिक से संबंधित जीके का या वीडियो इस इस चैनल पे लोड किया गया है उसे आप आसानी से देख सके। इसलिए चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को ज़रूर बजाएं, ऑल ज़रूर करें और लाइक और कमेंट भी ज़रूर करें। धन्यवाद।